हेल फ्रेंट्स मैं हूँ सन्मर प्रकाश और आप देख रहे हैं यूटूब चैनल सरकारी जॉब न्यूज ये 23 फरवरी 2020 के इंपर्टेंट करेंट वर्स कोशन्स हैं आपकी एक्जामनिशन में कम आएंगे इसका PDF आप डाउनलोड कर सकते हो वीडियो खत्मोंने से ठीक पहले इसका लिंक आजाएगा डाउनलोड का तो पहला कोशन है आज का GSI यानि Geological Survey of India की ताजा रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश के सोन भद्र जिले की पहारी वक खदान में कितना सोना है इसका अंसर है 160 किलोग्राम अदरसल आपने नियूस पेपर में या टीवी पे आपने बहुत दिखा होगा कि 3000 टन जो सोना है वहाँ पर ये मीडिया में बात आई थी और ये खुब जब चर्चा हुई इसकी और फिर इटेंडरिंग देने की भी तैयारी सरकार की ओर से होने लगी उसके बाद अब 22 फुरवरी को GSI के निदेशक ने इसका खंडन किया और उन्होंने कहा निदेशक हैं डक्टर G.S. तिवारी 60 kg सोना ही निकलेगा उनका कहना था कि सोनभद्र में 52,806 टन सोन आयसक है ना कि शुद्ध सोना है और सोनभद्र में मिले जो स्वन आयसक है उसके एक टन आयसक से मात्र 3.03 ग्राम ही सोना निकलेगा तो एक बड़ी बात ये निकल के आई और उस समय जब बताया जा रहा था मीडिया में 3,000 टन सोने की और बताया गया कि 12,00,00 करोड रुपे का सोना है वहाँ तो ये सब अब गलत साबित हुई है तो आप लोगों को भी ध्यान में रखने की चीज है जरूरत है बाद में जो भी अपडेट होता है नियूस का उसके बार में आपको जाना चाहिए ते चल रही है तो इसके साथ मैं आपको बता दूँ कि भारत में सबसे ज्यादा सोना कहां पर निकाला जाता है ये भी एक चुकि सोने से जुरा हुआ मामला है इसलिए भी जाना जरूरी है आपके लिए तो भारत में सबसे ज्यादा सोना है वह करनाटक के हुट्ती ख़दान स यह से निकला जाता है की तो इसे लिहाद से भारत में कर्णाटक जो एं कए सोने का सबसे बड़ा उतपादक राज्य हैं least इसके बाद आंध्रपरदेश दूसरा सबसे बड़ा सोना उतपादक राज है आंध्रपरदेश इसके बाद फिर नमबर आता है जyahरकन्ड केरल मद्ध प्रदेश वहां भी सोने की छोटी मुट बड़ी ख़दाने हैं आगे बढ़ते हैं और उससे पहले अगर पसंद आया हो तो लाइक बटन जोड़ बना और दोस्तों को शेर करना में भूलना हो के दोस्तों को जोड़ शेर करें अगला कोशन है पहली बार खेलो इंडि यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन 22 फरवरी से 1 मार्च 2020 को किस शहर में किया गया है इसका अंसर है भूवनेश्वर ओके अधिके पहली बार हो गया है और पहली बार जो भी इवेंट होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है तो 22 फरवरी को परधानमति नरेद जो यूनिवर्सिटीज हैं उसके 37,000 एथलीट इसमें हिसाल ले रहे हैं और यह जो आयोजन हुओ और इसा सरकार के सहयोग से केंद सरकार के द्वारा करवाए जा रहा है और इस परित्वक्ता में 17 तरह के खेले हैं जैसे तिरंदाजी, एथलेटेक्स, मुक्यबाजी, तल अगला कोशन लेते हैं भारत के 22 में विधी आयोग का कारेकाल कितना है दिखिए अभी हाली में केंदरी मंतरी मंदल ने यानि परधान मंतरी के अध्रिक्षता में 22 में विधी आयोग यानि लौ कमिशन के गठन को मंजूरी दी गई है तो इस कोशन का अंसर होगा तीन साल इस आयोग का कारेकाल होगा तीन साल और ये जटल कानूनी मुद्धे पर सरकार को परामश देने का काम करेंगे सजेशन देने का काम करेंगे और सुप्रीम कोट के एक रिटार्ड जज या हाई कोट के चीफ जश्टिस लेविल के जो रिटार्ड है उनके दोरह इसकी अध् आठारों को समाप्त हो गया था और उसके अध्यक्ष थे रिटार्ड जश्टिस बी एस चोहान तो उन्होंने कुछ अनुशन सायं की थी कानूनी उनमें जो सबसे चर्चित था वो जानना आपके ज़रूरी है तो था लोकसभा और विधान सभा चुनाओं को एक साथ कराना और समान नागरिक संगीता बनाने की अनुशन सा तो ये मुक्ष तोर पर दो थी कई सारी अनुशन साय की थी लेकिन जो इन्पोर्टेंट है वो आपको मैंने बताया और दोस्तों आगे बंड़ से पहले आपसे रिक्वेश्ट है जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किय जरूर करना साथ मिलेक दोवाना मत भूलना अगला कोशन लेते हैं केंदर सरकार ने अमर्जीत सिनहा और भासकर खुलबे को किसका सलहकार निक्त किया है इसका अंसर होगा प्रधान मंत्री प्रधान मंत्री का सलहकार उनको निक्त किया गया है और ये मंत्री मंडल की निक् जो हैं अंटायृत की दी गई होंके दोनों जो हैं वह भास्कर खुल्बे उच्छ emergency सब्सक्रायत क्योटी है जब की जो खुल्बे है वह में काम कर चुके हैं वहा तो अब उनकी निपती होए और दो साल के कॉंट्रेक्ट पे हुई है चुकि प्रधानमंत्र से जूरा मामला है इसलिए इतना जाना ज़रूरी था अगला कोशन लेते हैं FATA यानि Financial Action Task Force उसने किस देश को जून तक ग्रिल इष्ट में रखने का फैसला किया है इसका आंसर होगा पाकिस्तान मुझे लगता है सबको पता होगा अभी हाली में FATF की बैठक हुई और उसी में ये फैसला हुआ है हाला कि FATF ने चितावने दी है कि अगर पाकिस्तान जो वो लश कड़ी करवाई का सामना करना पड़ेगा और मीडिया रिपोर्ट में ये बे आई है कि इंडिया तो जाता था कि वो ब्लेकलिस्ट हो जाए लेकिन चीन ने उसको बचा लिया अगले कोशन लेते हैं सभी फॉर्मिट में 100 मैच खेलने वाले हैं दुनिया के पहले किर्केटर तो नियुजी लेंड के और ये रिकॉर्ड उन्होंने भारत और नियुजी लेंड के भी जो खेली जा रहे हैं टेस्ट शिंखला है उससे पहले इंटरनेशनल किर्केट मैच में ये कायम किया है अगला कोशन है भारत में पहला भारत बांगला पड़ेटन उत्सव कहां पर जो देश है वो खासतोर पर तिरपूरा के प्रड़ेटन को बढ़ावा देना है और तिरपूरा और परुसी देश जिसे बंगलदेश है तो उसके नागरिक उस राज के प्रड़ेटन सलों से अवगत हो पाएंगे बाकी देश के लोग भी अवगत हो पाएंगे तो तिरप हो रहा है वहां के मुख मंत्री कौन है विपलब कुमार देव और गवर्नर कौन है रमेश बैस नेक्ट कोशन है रक्षा मत्री ने किस जगह पर नए सेना मुख्याल है उसका नाम है थल सेना भवन तो उसकी आधारशिला रखी इसका अंसर होगा डिली में अधिके 39 एकर का य सेन और नागरिकों के लिए यह असन जो अधिकारी है उनके लिए भी यहां पर कर रहे होंगे पांच साल में निर्मान कर लिया जगह देखिए इस वक्त सेना मुख्याल है कहां पर है तो साउथ ब्लॉक में है राजपत पर देखिए राजपत पर सरकार ने नया सिंट्रल का प्लान तैर किया है और राजपत के दोनों साइड में वहां पर बिल्डिंगें बनाई जाएंगे तो अब आने वाले वर्षों में साउथ ब्लॉक को जहां पर मुख्यले है सेना का उसको मियूजम में तबदील कर लिया जागा तो इसलिए नय सेना मुख्यले की जरूरत पर थी तो सेना प्रमुख कौन है इस वक्त आर्मी चीफ तो जनरल मुकंद नर्वने और सीडियेस कौन है चीफ आफ डिफेंस सेटाप जनरल विपिन रावत नेक्स्ट कोशन है राष्टिय जैविक भोजन उत्सव यानि नेशनल और्गनिक फूड फेस्टिवल किस शहर म अगला कोशन है बांगला भाषा अंदोलन में जान गवाने वाले शहीदों की याद में शहीद दिवस कब मना जाता है इसका अंसर है 21 फरवरी तो दोस्तों ये था 23 फरवरी का करेंट फर्स उमीद है अच्छा लगा होगा और आपको बता है कि जनवरी और फरवरी का दो महिने का जो करेंट फर्स है वो अबलेबल है पीडिएफ के फॉर्म में डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना और दोस्तों